Hello friends, मैं हूँ विजे सिंग, VPS Motivation and Insurance मैं आपका हार्दी स्वागत करता हूँ Friends, मैं Motivational and Insurance Related वीडियो आप सब के लिए बनाते रहता हूँ और Upload करते रहता हूँ Friends, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा हैं तो Please Like and Subscribe करना ना खुले और साथ ही साथ में बिल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा जो भी मैं वीडियोज बनाऊंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा और आप इस वीडियोज को देख सकते हैं सो फिर्ट्स लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फिर्ट्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके पास स्टार हेल्थ की पॉलिसी है तो आपको कैसे रिनू करना है कैसे उसका पॉलिसी प्रिंट निकालना है उसका रेसिप्ट कैसे निकालना है उसके टैक्स के लिए टैक्स इनवाइस कैसे निकालना है इस सारे डिटेल में आपको बताने वाला हूँ So friends, बहुत ही easy steps है बस आपको इसे follow करते रहना है इसके लिए मैं आपको सबसे पहले लेके चलूँगा इस पे प्ले स्टोर पे प्ले स्टोर पे चलिए और Star Power नाम का एक एप है इसे install कीजिए install करने के बाद आपके सामने एक इस तरह का interface खुल के आएगा Actually, मैं एक बार इसे login कर चुका हूँ और इसका फार्गेट पासवर्ड पासवर्ड में भूल चुका हूँ तो मैं फार्गेट पासवर्ड पे जाता हूँ और अतना email ID डालता हूँ फार्गेट पासवर्ड को क्लिक करता हूँ फिर मेरे email ID पे एक reset पासवर्ड करके message आएगा वहाँ से मैं reset करूँगा और reset करने पासवर्ड को reset करने के बाद मेरे पास इस तरह का एक message आगया कि अब success है So friends, मैं आज आपको बताऊंगा कि आप पहली बार install कर रहे हैं तो आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको सबसे पहले अपना इस पे और new registration पे जाना है new registration के लिए आपको mobile number लगेगा आपका email ID लगेगा और आपको password जनरेट करना है पासवर्ड में alpha numeric रहेगा और कुछ special characters भी रहेंगे उसे आपको इसमें डालना है आपको password डालना है फिर सो reconfirm करना है reconfirm करने के बाद आपको continue पे click करना है continue पे click करेंगे तो आपके सामने इस तरह का आपका ये profile खुल के आएगा आपका policy number भी दिखेगा और उसके नीचे दो head दिख रहे हैं इसमें है एक renew now और एक है edit profile policy को renew करना है तो आपको यहां से policy अपने renew कर सकते हैं बहुत easy step है आप हराम से renew कर सकते हैं उसके side में है edit profile अगर आपे profile में कुछ mistakes है नाम होगरे में तो आप यहां पे जा करके अपने profile को edit कर सकते हैं उसके नीचे आप देखेंगे downloads डाउनलोड में चार head दिएव है policy का, section 80D का और health i card का और last में है receipt का policy पे चलते हैं policy पे आप clip करेंगे तो आपके सामने policy आपका जो भी policy है अपने policy लिया है वो सीधा आपके सामने print होकर के आजाएगा यह लगबग पांच या चार पांच पेज का होता है इस तरह का आप इसे print out ले सकते हैं print निकाल करके अपने पास रख सकते हैं और यह अपके लिए अच्छा रहेगा और second है कि आपका section 80D के लिए अगर आपको CE को देना है उसका आपका इसका टैक्स बेनिफिट आप ले सकते हैं थर्ड बन है फ्रेंड्स वह है अपका पुदिक के गयां पर हेल्थ आइकाड जब यह पॉलसी लेते हैं तो आपके उसी टाइम पॉलसी के साथ में ही आपके साथ आपके पास यह आईकाड हो जाता है अगर आईकाड किसी कारण वह आपका गुम हो गया है तो घवडानी के बाहते हैं आप यहां से इसका प्रिंट ले सकते हैं और इस तरह का आपके सामने प्रिंट हो पर करके आएगा आप इसे अराम से printout निकाल सकते हैं, जैसे यह मेरा है, इसमें तीन मेंबर है, तो तीन मेंबर का card दिखे रहा है, और फर्स्ट वन है, यह आपका card के back side का ऐसा portion दिखेगा, तो last one है, receipt, आपको receipt निकालना है, जैसे आपने renew किया है, payment किये हैं, तो आपका इसका receipt आप निकाल सकते हैं, यहां से, और receipt इस तरह से रहेगा, कुछ portion मेंने blur किया है, और इस तरह का receipt आपके सामने आजाएगा, last one है, आपको tax invoice के लिए, जैसे मैंने बाता आथा, section 80D के लिए, वो tax वो भी आप use कर सकते हैं, यह tax invoice last में, आपके policy में मिलेगा, यह tax invoice आप निकाल करके, अप इस तरह से आपको friends मुझे उमीद है, आप सब समझ गये होंगे, और please इसे like, share और subscribe जरूर केजएगा, thank you very much